Hey guys, welcome to PharmaGeek. In this channel, I will describe everything about pharmacy and stuff related to it.
तो अब हम बात करेंगे regarding the hormonal control of the insulin secretion. तो ये हार्मोन का क्या रोल प्ले करता है, ये हार्मोन्स क्या प्ले रोल प्ले करता है इस insulin कंट्रोल में, वही आज हम जानेंगे। तो पहले कुछ हार्मोन्स के नाम बता दूं, बहुत जेनेरिक हार्मोन्स है जिस जो थोड़ा बहुत to some extent actually they can modify the insulin release. तो पहला है आपका कॉर्टिकॉइड्स, फिर है कॉर्टिकॉइड्स के बाद आपका growth hormone, and after this you can add thyroxine. All these hormones have some effects, they do modify insulin release to some extent. ठीक है, पर ये अल्टीमेट um, ये मेन कंट्रोल नहीं है, ये मेन कंट्रोल नहीं है। मेन कंट्रोल किससे होता है? मेन जो hormonal control insulin का हम करते हैं वो किससे होता है? वो होता है paracrine interaction of the islet cell secretions. Secretions इसका मतलब क्या हुआ कि ये आइलेट सेल्स, मतलब ये आइलेट ऑफ langerhans के अंदर जो भी सेल्स है उनमें से जो जो सीक्रेट होता है, जो जो हार्मोन्स आपने पहले भी देखा है insulin, glucagon और somatostatin, ये सब सीक्रेट होता है ये आइलेट ऑफ langerhans से। ये सब का जो इंटरेक्शन होता है यही मेनली मॉडिफाई करता है ये insulin रिलीज को, इसके ऊपर ही मेनली डिपेंड होता है। These are the major regulator of the insulin release. चलिए देख लेते हैं कैसे होता है। तो पहले ये पढ़ाने से पहले मैं आपको insulin और glucagon, ये जो दो हार्मोन्स है, इनके थोड़ा फंक्शन बताना चाहता हूँ। insulin को मैं इस तरफ लिखता हूँ और glucagon को मैं इस तरफ लिखता हूँ। अब insulin किस सेल्स से, आइलेट सेल से सीक्रेट होता है? insulin जो आइलेट सेल सीक्रेट होता है वो है बीटा सेल, ये तो आपको पता ही है। और glucagon कहाँ से होता है? अल्फा सेल्स से।
ठीक है, अब इन दोनों का हम फंक्शन लिखेंगे। तो फंक्शन में एक चीज मैं डिवाइड करूंगा, insulin का दो पार्ट में डिवाइड होगा, एक होगा एस और उसको टिक दूंगा मैं, और एक होगा पी या फिर आई, उसको क्रॉस दूंगा मैं। अब इसका क्या मतलब हुआ, एस मतलब स्टिमुलेटिंग फंक्शन, जो उसको स्टिमुलेट करने का जो जो फंक्शन होता है, और पी और आई मतलब प्रिवेंशन या इनिबिटरी फंक्शन जो होगा, वो जिस जिस प्रोसेस को इनिबिट करेगा उसका मैं यहाँ पे लिस्ट दूंगा, और जिस जिस प्रोसेस को स्टिमुलेट करेगा उसका लिस्ट मैं यहाँ पे दूंगा। सेम glucagon का भी मैं, glucagon का मेनली स्टिमुलेटरी फंक्शन ही है, तो इसीलिए मैं इनका इनिबिटरी या फिर प्रिवेंशन प्रोसेस में नहीं दूंगा। तो पहले स्टार्ट करते हैं insulin के स्टिमुलेटिंग इफेक्ट से। insulin, insulin क्या स्टिमुलेट करता है? पहला चीज जो insulin स्टिमुलेट करता है वो है glycolysis, it stimulates glycolysis. Next जो है आपका, नेक्स्ट है ग्लाइकोजेनेसिस, ये स्टिमुलेट करता है, और लाइपोजेनेसिस भी ये स्टिमुलेट करता है काफी हद तक। और अब हम आते हैं इसके प्रिवेंशन या इनहिबिटरी इफेक्ट पे। सब कुछ समझाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए, मैं पहले लिख लेता हूँ। प्रिवेंशन या फिर इनहिबिटरी इफेक्ट में ये क्या इनहिबिट करता है? ये इनहिबिट करता है पहले है ग्लाइकोजेनोलाइसिस, I hope आप देख सकते हैं। और क्या इनहिबिट करता है? ग्लूकोनियोजेनेसिस, ये भी इनहिबिट करता है। और इसके साथ साथ और क्या इनहिबिट करता है? और ये इनहिबिट करता है lipolytic functions of other hormones, जैसे कि आपका हो गया H G H, human growth hormone, ये हो गया। और टेक्निकली इतना ही है। अब glucagon का लिख लेते हैं। glucagon सिमिलरली आप याद रखना, insulin का जो जो चीज insulin का प्रिवेंशन है, ऑलमोस्ट सब कुछ ही glucagon का स्टिमुलेटिंग इफेक्ट है। ये क्या स्टिमुलेट करता है? ग्लाइकोजेनोलाइसिस को स्टिमुलेट करता है। ये ग्लूको नियो डॉट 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 मैं लिख देता हूँ, आपको पता है ग्लूकोनियोजेनेसिस को ये स्टिमुलेट करता है। और ये क्या स्टिमुलेट करता है? ये स्टिमुलेट करता है ब्रेकडाउन ऑफ फैट स्टोर्स।
in the body, इसको भी ये स्टिमुलेट करता है। तो आप समझ सकते होंगे कि लाइपोलाइटिक फंक्शन को ये इनिबिट करता है और ये ब्रेकडाउन ऑफ फैट स्टोर को बढ़ाता है। तो ये ऑलमोस्ट ऑपोजिट, सारे ही ऑपोजिट फंक्शंस करते हैं ये दो हार्मोन्स। तो अब एक एक करके मैं सारे प्रोसेसेस आपको समझाऊंगा। तो पहला आपका आता है ग्लाइकोलिसिस। ग्लाइकोलिसिस क्या है? ग्लाइकोलिसिस है, एक सेकंड मैं लिख लूँ, ग्लाइकोलिसिस। ग्लाइकोलिसिस है आप कोई भी कार्ब्स, हाँ, कोई भी आप अगर कार्ब खा लो, वो चावल हो सकता है, रोटी हो सकता है, ब्रेड हो सकता है, कुछ भी खा लो, वो अल्टीमेटली आपके शरीर में जाके क्या प्रोड्यूस करता है? ग्लूकोज। अब यही ग्लूकोज आपके बॉडी के अंदर बहुत सारे प्रोसेसेस से जाते हैं। One of the processes glycolysis, और ग्लाइकोलिसिस का, ग्लाइकोलिसिस से भी और भी प्रोसेस जाते हैं, but at the end result क्या आता है? एटीपी। और एटीपी क्या है? आपका एनर्जी। आपने ग्लूकॉन डी के एड में शायद देखे होंगे कि ये दिखाता है कि एक बच्चा बहुत थका हुआ है और सडनली उसने ग्लूकॉन डी पी लिया और उसका एनर्जी फिर से आ गया। तो बेसिक जो प्रोसेस होता है वो जब ग्लूकॉन डी खाता है, ग्लूकॉन डी क्या है? सिंपल ग्लूकोज, और वो खाने के बाद ग्लाइकोलिसिस होते ही उसको इंस्टेंट एनर्जी मिल जाता है। क्यों? और इंस्टेंट एनर्जी ग्लूकॉन डी खाने से क्यों मिलता है? क्योंकि उनको कार्ब नहीं खाना पड़ रहा है। अगर आपको चावल खाएंगे तो उसको पहले उसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करना पड़ेगा, पर ग्लूकॉन डी क्या है? ग्लूकॉन डी स्ट्रेट ग्लूकोज ही आपको दे रहा है, जिसके कारण वो एटीपी बन रहा है। ठीक है, तो यही है ग्लाइकोलिसिस। अब नेक्स्ट हम आते हैं ग्लाइकोजेनेसिस में। अब ग्लाइकोजेनेसिस क्या है? हमारे बॉडी में क्या होता है, हमारा बॉडी जब आप खाना खाते हैं, ठीक है, ये एक्चुअली क्या बोले, हमारे एवोल्यूशनरी हिस्ट्री के ऊपर बेस्ड है कि हमारे जब हमारे दादा परदादा और भी पहले के ज़माने के जो लोग थे, जो जिनको खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये पता नहीं था, आज, आज खाना मिल रहा है, नेक्स्ट दिन खाना मिलेगा कि नहीं वो पता नहीं था। जब हम हंटर्स थे बेसिकली, तब क्या था, हमारे बॉडी के ऊपर एक एडेप्टेशन हुआ था कि हमारा बॉडी को पता था कि आज खा, आज जो खा रहे हैं वो तो हम खा रहे हैं आज के लिए एनर्जी मिल रहा है, लेकिन उसके लिए बाकी टाइम में भी हमको एनर्जी लगेगा कि अगर कल खाना नहीं मिला तो ताकि हम ना मरे, इसलिए हमारे बॉडी में ही ऑटोमेटिकली एक सिस्टम था कि वो खाना को जमा के रखता था। हम जैसे पैसों एक्स्ट्रा मनी कुछ होता था, जो सेविंग्स होता था, हम बैंक में जमाते हैं, वैसे ही हमारे बॉडी के अंदर भी छोटे छोटे बैंक्स है। One of the bank is muscle. Muscle के अंदर हमारा बॉडी क्या जमाता है? ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन जमाता है। और, अम, एडिपोस टिश्यू जो होता है वहां पे हमारा बॉडी क्या जमाता है? फैट्स। ठीक है, ये दो चीज होता है। अब insulin क्या करता है? insulin के कारण क्या होता है, ये ग्लाइकोजन ज्यादा बनता है। जब, अ, हाँ ग्लूकोज ज़्यादा आता है तो ग्लूकोज से वो ग्लाइकोजन में बहुत सारा आम, क्या बोले मॉलिक्यूल्स कन्वर्ट कर देता है insulin. Insulin एटलीस्ट स्टिमुलेट करता है ताकि वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में रहे, ताकि बाद में अगर कभी हमको खाना ना मिले या फिर ब्लड शुगर अगर घट जाए तो फिर वहाँ से वो ग्लाइकोजन से हम या फिर फैट से हम शुगर ले सके। और एक चीज लाइपोजेनेसिस भी यहाँ पे समझा दिया कि अगर एडिपोज टिश्यू में फैट जमा हुआ तो फिर उसको कहा जाता है लाइपोजेनेसिस। जेनेसिस, ये जेनेसिस मतलब है कि कुछ तैयार हो रहा है, लाइसिस मतलब कुछ टूट टूट रहा है, यहाँ पे ग्लूकोज टूट रहा है ग्लाइकोलिसिस, और जेनेसिस मतलब ग्लाइकोजन बन रहा है तो ग्लाइकोजेनेसिस, और फैट बन रहा है तो लाइपोजेनेसिस, ठीक है। अब जब मान लीजिए कि खाना जब नहीं मिल रहा है, ठीक है, हमको खाना नहीं मिल रहा, तो क्या नहीं मिल रहा हमको, कार्ब्स नहीं मिल रहा, ग्लूकोज नहीं मिल रहा, हमारे बॉडी के अंदर या फिर ब्लड में ग्लूकोज लेवल घट चुका है, तो हमारा बॉडी क्या करता है, बहुत स्मार्ट है हमारा बॉडी, हमारा बॉडी ये ग्लाइकोजन और फैट से ग्लूकोज उसमें कन्वर्ट करने लगता है, ठीक है, ताकि हमको एनर्जी मिलता रहे। इसको क्या कहा जाता है, ये ये सिस्टम को कहा जाता है ग्लूको नियोजेनेसिस, ठीक है। मैंने शायद आपको अच्छे से नहीं दिख रहा, लेकिन ये मैंने ग्लूकोनियोजेनेसिस लिखा है। यही insulin इनहिबिट करता है, क्यों? क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर जब ब्लड से ब्लड ग्लूकोज ज्यादा है तो हमारे बॉडी को जरूरत नहीं है ना एक्स्ट्रा ग्लूकोज बनाने की, तो इसीलिए वो ग्लूकोनियोजेनेसिस को इनहिबिट करता है। और एक चीज ग्लाइकोजेनोलाइसिस मतलब मैंने पहले कहा कि लाइसिस मतलब ब्रेकडाउन, तो ग्लाइकोजेनोलाइसिस मतलब ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन। तो जो चीज ग्लाइकोजन बनाने में हेल्प करता है वो ऑफकोर्स ग्लाइकोजन को टूट तोड़ेगा नहीं, तो इसीलिए ये ग्लाइकोजेनोलाइसिस को इनहिबिट करता है। और सिमिलरली ग्लाइकोजेनोलाइसिस अगर इनहिबिट कर रहा है मतलब क्या है, ग्लूकोनियोजेनेसिस भी इनहिबिट कर रहा है। और क्या है कि सिंस वो खुद फैट्स बनाता है तो जो और कुछ कुछ जो हार्मोन्स है जैसे कि ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन, वो क्या करता है, वो फैट को तोड़ने की हाँ, कोशिश करता है, तो ये उस चीज को भी इनहिबिट करता है। ये ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन या फिर कुछ अदर हार्मोन जिसके लाइपोलाइटिक फंक्शंस है उसको वो इनहिबिट करता है। तो ये हुआ insulin का ओवरऑल फंक्शंस, ठीक है। अब glucagon बिल्कुल उल्टा है, ठीक है। जब बॉडी में ब्लड ग्लूकोज घटता है, ये आप अच्छी तरह समझना, जब बॉडी के अंदर ब्लड ग्लूकोज घटता रहता है तो तब glucagon काम करता है। glucagon के glucagon क्या स्टिमुलेट करता है, glucagon स्टिमुलेट करता है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है ग्लाइकोजेनोलाइसिस, मतलब ग्लाइकोजन को तोड़ता है, ठीक है। और वहां पे ब्रेकडाउन ऑफ फैट मतलब क्या, ब्रेकडाउन ऑफ फैट मतलब फैट को तोड़ तोड़ता है, ठीक है। फैट ब्रेकडाउन भी करता है ये, और इससे क्या बनता है? इससे एटीपी बनता है, या फिर आप मान लीजिए ग्लूकोज बनता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ग्लूकोनियोजेनेसिस में भी ये हेल्प करता है, है ना। और ग्लूकोनियोजेनेसिस से क्या होता है, ग्लूकोनियोजेनेसिस से आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है। एक सेकेंड, आपको दिख रहा है शायद, हाँ, ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है। ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ने से क्या होता है, insulin का लेवल बढ़ जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, आप समझ पा रहे हैं कि glucagon जब काम करता है, glucagon actually is in evoking the release of insulin. Glucagon की वजह से ब्लड ग्लूकोज बढ़ता है और ब्लड ग्लूकोज बढ़ने से insulin बढ़ता है, ठीक है। तो ये टो-, ये दोनों का इंटरेक्शन कैसा हुआ? और एक च-, एक चीज आप देखना कि insulin जब तक ब्लड के अंदर रहेगा, insulin जब तक म-, ब-, रिलीज रहेगा, तब तक वो glucagon के फंक्शंस को इनिबिट करता रहेगा। मतलब insulin glucagon के ऊपर, अगर मैं आपको अच्छे से दिखाऊं, एक सेकेंड जरा फोल्ड कर लूं, insulin glucagon के ऊपर कैसा काम करता है, insulin यहाँ पे मैं ब्लैक से दिखा रहा हूँ, insulin glucagon को इनिबिट करने की कोशिश करता है, पर glucagon बेचारा अच्छा लड़का है, वो insulin को स्टिमुलेट करता है, जैसे कि मैंने अभी दिखाया। और एक है, अब इन दोनों, अब ये islets ऑफ सेल्स में आपको पता ही होगा कि आप जब छोटे थे, जब, अ, फिफ्थ स्टैंडर्ड या फिर सिक्स स्टैंडर्ड या फिर टेंथ स्टैंडर्ड भी, अ, जब भी पढ़ते थे, क्लास में आपका प्रीफेक्ट होता था, मतलब स्कूल में या फिर क्लास में मॉनिटर होता था जो क्लास को माइंड करता था। अगर कोई बच्चा कुछ, अ, प्रॉब्लम क्रिएट करे तो उसको चुप करा देता था। तो यहाँ पे भी आइलेट सेल्स के क्लास में भी somatostatin ये रोल प्ले करता है। जब भी कोई लड़का insulin या glucagon से हद से ज्यादा काम करने लगे या फिर हद से ज्यादा शैतानी करने लगे, उनको इनिबिट करने का काम यही करता है, ठीक है। मैं ब्लैक से दिखा रहा हूँ, ये glucagon को भी इनिबिट करता है और ये insulin को भी इनिबिट करता है। लेकिन एक अजीब बात यह है कि glucagon इतना अच्छा लड़का है कि glucagon somatostatin को भी आपका स्टिमुलेट करता है, ठीक है। कैसे? अगर insulin बॉडी के अंदर ज्यादा बढ़ने लगेगा, insulin को तो रोकना पड़ेगा, तो इसके लिए somatostatin आ जाता है। तो, अ, glucagon इनडायरेक्टली somatostatin को भी बढ़ाने लगता है। और एक चीज है, आपने देखा होगा मैंने पहले वीडियो में insulin के साथ एक कनेक्टिंग पेप्टाइड भी आपका मुफ्त आता था, है ना। ये हो गया आपका बी चेन, ये हो गया आपका ए चेन, ये दो डाइसल्फाइड बॉन्ड, यहाँ पे एक इंटर डाइसल्फाइड बॉन्ड और यहाँ पे आपका कनेक्टिंग पेप्टाइड।
ये मुफ्त आता था। इसके साथ साथ ये सी पेप्टाइड के साथ साथ insulin के साथ एक, एक एमाइलिन बोल के एक पॉलीपेप्टाइड भी आता था। ये पॉलीपेप्टाइड क्या करता है, ये एमाइलिन insulin का बहुत बड़ा दोस्त है और glucagon को बिल्कुल सहन नहीं कर पाता, तो ये एमाइलिन भी glucagon के ऊपर इनहिबिटरी इफेक्ट शो करता है। तो ये ओवरऑल आपका, एक सेकेंड यहाँ पे दिखने में बहुत बुरा लग रहा है, ये ओवरऑल इंटरेक्शन है between the hormones secreted by the islet cells of Langerhans. तो अब ये बहुत ही अच्छी तरह मैं नेक्स्ट पिक्चर में आप बहुत अच्छे से देख पाएँगे इसको। मैं ऐसे प्रेजेंटेशन किया, ये बहुत ही अच्छे से नेक्स्ट पिक्चर में है, आप वो देख पाएँगे। तो इसी के कारण this is the major cause जिसके कारण हार्मोनली insulin को रेगुलेट या कंट्रोल किया जाता है। अब हम बात करते हैं neural control को लेके। अब ये जो neural control है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफ कोर्स है, क्योंकि नर्व ट्रांसमिशन की वजह से ही हमारे बॉडी के ऑलमोस्ट सारे फंक्शंस होते हैं। क्योंकि अगर वो ऑर्डर ही नहीं आएगा ब्रेन से कि insulin सीक्रेट होना है, अगर वो ऑर्डर ही नहीं आएगा ब्रेन से कि ये काम करना है जिससे कि insulin बढ़े या फिर insulin घटे, तो फिर कुछ नहीं हो सकता। और ये ऑर्डर देने वाला डिलीवरी बॉय तो सिर्फ हमारे बॉडी में नर्व्स ही है। तो अब इस islets में भी, ये आइलेट सेल्स में बहुत सारे नर्व्स है, आइलेट सेल्स में भी बहुत सारे नर्व्स है, बहुत सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक। अब पहले ही बता दूं, एक सेकेंड पहले लिख लो फिर बताता हूँ। अब यहाँ पे बताना ज़रूरी है कि ये पार्ट एक्चुअली बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ आपको डिटेल्स बताऊंगा। यहाँ पे मैं आपको इसको ज़्यादा डीप में जाके ये डिस्कस नहीं करूँगा, क्योंकि ये पार्ट पूरा ही CNS का पोर्शन है। Insulin में सिर्फ इसका neural control के डिटेल्स बोला गया है, इसका उसमें ये प्रोसेस का जो मैकेनिज्म है वो यहाँ पे डिस्कस नहीं हुआ है, क्योंकि वो CNS पे होगा। तो इसीलिए मैं यहाँ पे सिर्फ आपको बताऊंगा कैसे क्या क्या होता है, उसका मैकेनिज्म मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, या फिर बताऊंगा भी तो वेरी ब्रीफली बताऊंगा। बात बता दूं, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक मतलब दो तरह का ट्रांसमिशन होता है हमारे बॉडी के अंदर। एक होता है adrenergic और एक होता है आपका cholenergic. अब इस दोनों का मतलब क्या हुआ? Cholinergic नर्व ट्रांसमिशन आप बहुत बार सुने होंगे, cholinergic nerve transmission, ठीक है, और adrenergic नर्व, यहाँ पे मैं ट्रांस, सिर्फ ट्रांस लिख रहा हूँ, ट्रांसमिशन। तो ये, ये क्या मतलब क्या है इसका, तो आपको पता ही होगा कि एक न्यूरॉन जो होता है उसमें ऐसे, अम, ये सेल बॉडी होता है, ये डेंड्राइट्स होता है, एक्सन होता है और यहाँ पे साइनैप्स होता है। इस साइनैप्स के साथ आइदर एक मसल जुड़ा रहता है या फिर और एक साइनैप्स जुड़ा रहता है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे मसल हो सकता है या फिर यहाँ पे और एक, अम, डेंड्राइट जुड़ा हो सकता है, ठीक है, है ना, ऐसे, ठीक है। मैंने बहुत ही, अम, <laughs> ड्राइंग उतना भी अच्छा नहीं है पर ठीक है। अब ये डेंड्राइट के पार्ट को अगर हम बहुत ही डीपली देखेंगे, अगर इस पार्ट को हम बहुत ही गहराई से देखेंगे तो क्या देखेंगे, यहाँ पे एक प्री साइनेप्टिक न्यूरल फेज है, ये एकदम एंड के पार्ट, और यहाँ पे है एक पोस्ट साइनेप्टिक पार्ट, ठीक है। ये है आपका प्री साइनेप्टिक, हाँ, प्री साइनेप्टिक पार्ट या मेम्ब्रेन या कुछ भी बोल सकते हो, या ये पोस्ट साइनेप्टिक पार्ट है। और यहाँ पे बहुत सारा आपका, अम, ये रिसेप्टर्स है, ठीक है, ये रिसेप्टर्स है। अब जब केमिकल नर्व ट्रांसमिशन होता है तो यहाँ पे बहुत एक एक्शन पोटेंशियल डेवलप होता है, और ये एक्शन पोटेंशियल डेवलप होने के नाते क्या होता है, बहुत सारे वेसिकल्स रहता है जिसके अंदर केमिकल्स रहता है, जिसको हम बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर। मान लीजिए ये न्यूरोट्रांसमीटर ही क्या है, आ, मान लीजिए आपको अमेज़न से ऑर्डर दिए तो वो ऑर्डर, ये, ये ऑर्डर प्लेस करना जब आप क्लिक करते हैं तो ये एक्शन, इसको, उसको एक्शन पोटेंशियल कहा जाता है। तो ये वो एक्शन पोटेंशियल है कि हाँ मैंने ऑर्डर प्लेस कर दिया, अब वो डिलीवरी होने वाला है, ठीक है। तो डिलीवरी किससे होता है, तो ये पैकेज्ड है, तो ये बेसिकली अब डिलीवरी बॉय इसके अंदर है, ठीक है। इनको ये, अ, साइंटिफिकली ये केमिकल्स को कहा जाता है न्यूरोट्रांसमीटर। अब क्या होता है, ड्यू टू वेरियस प्रोसेसेस ये इसके साथ मर्ज हो जाता है। जैसे कि मैंने केमिकल में बोला था एक्सोसाइटोसिस, इसको बोला जाता है इंटरनलाइजेशन हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है, ये मर्ज होते होते ये केमिकल्स यहाँ पे निकल आता है, ठीक है। और ये केमिकल्स निकल आने के बाद क्या होता है, ये केमिकल्स जाके बैठ जाता है इनके ऊपर, ये रिसेप्टर्स के ऊपर बैठ जाता है और उसके बाद ये जो पोटेंशियल है वो कैरी फॉरवर्ड करके ले दिया जाता है, ठीक है। अब ये जो न्यूरोट्रांसमीटर है, अगर ये न्यूरोट्रांसमीटर अगर ये न्यूरोट्रांसमीटर नॉर एड्रेनालिन हुआ तो फिर उसको कहा जाएगा adrenergic नर्व ट्रांसमिशन, और अगर वो एसिटाइल कोलिन हुआ तो फिर उसको बोला जाएगा cholenergic नर्व ट्रांसमिशन। तो अब यहाँ पे बहुत सारा ही आपका रिसेप्टर, बहुत सारे ही रिसेप्टर होते हैं इस adrenergic नर्व ट्रांसमिशन के। ये जो मेम्ब्रेन है यहाँ पे, फिर cholenergic में भी बहुत सारे नर्व रिसेप्टर्स होते हैं, लेकिन उसके बारे में हम यहाँ पे बात नहीं करेंगे, जैसे कि मैंने पहले ही बताया। तो अब देख लेते हैं कैसे न, न, ये न्यूरल पाथवे कंट्रोल करता है insulin के रिलीज को। तो पहला है जो adrenergic, ओह ये भी adrenergic अल्फा टू रिसेप्टर, ठीक है। ये एक तरह का adrenergic रिसेप्टर है, जैसे कि आप समझ ही सकते होंगे। ये क्या करता है, ये insulin रिलीज को घटा देता है। और कैसे घटाता है? बाय एक्चुअली ये बीटा सेल में एक एंजाइम रहता है जिसको कहा जाता है एडिनाइलाइल साइक्लेस, इसको ये कंप्लीट इनिबिट कर देता है। मैं क्रॉस दे के समझा रहा हूँ, ये रिसेप्टर में ये इनिबिट हो जाता है एडिनाइलाइल साइक्लेस। अब ये एडिनाइलाइल साइक्लेस इनिबिट होने से क्यों insulin का रिलीज घट जाता है? जो एटीपी है, आपको पता ही होगा, मैंने वो केमिकल मीन्स में समझाया था कि एटीपी क्या करता है, के प्लस चैनल को, जो एटीपी के प्लस चैनल है उसको वो क्लोज कर देता है ना, एटीपी सेंसिटिव के प्लस चैनल को क्लोज करता है। वो कैसे करता है? Actually ATP under the action of adenylyl cyclase C A M P बनता है, साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, ये ब-, ये चीज बनता है, ठीक है। और इसका काम क्या है, ये एक सेकेंडरी मैसेंजर है, और ये जाके एक्चुअली इवेंचुअली इसका जो काम है, ये जाके ये के प्लस चैनल को बंद ही नहीं करता, ये जाके सी ए टू प्लस को सी ए टू प्लस का जो कंसंट्रेशन होता है, ये वो intercellular C A two plus concentration को बढ़ा भी देता है, ठीक है। और ये करने के लिए क्या होता है, insulin बढ़ जाता है। अब अगर आप इस चीज़ को ही बंद कर दोगे तो फिर ना ही ये सी सी एम पी बनेगा, ना ही सी ए टू प्लस बढ़ेगा, ना ही के प्लस बंद होगा। तो एट the end क्या होगा, ना ही insulin रिलीज हो पाएगा। तो इसी का कारण है कि ये बीटा सेल एडेनाइलाइल साइक्लेज को बंद करने से ये insulin रिलीज घट जाता है। नेक्स्ट हमारा जो है adrenergic बीटा टू जो रिसेप्टर है वो क्या करता है, वो बिल्कुल ऑपोजिट insulin रिलीज को बढ़ाता है। कैसे? बिल्कुल ही जैसे कि मैंने बोला बीटा सेल का जो, एक सेकंड में फिर से इसको फोल्ड करना पड़ेगा। बीटा सेल का जो एडिनाइलाइल साइक्लेज है उसको ये चलाता है, उसको ये स्टिमुलेट करता है, इसीलिए insulin रिलीज बढ़ जाता है। नेक्स्ट है आपका एंड लास्ट वन जो कि है cholenergic. अब cholenergic ट्रांसमिशन में एक रिसेप्टर होता है muscarinic receptor, cholinergic muscarinic receptor. इसके बहुत सारे मैं कह लूँ आपका टाइप्स है जो हम CNS में ज़रूर डिस्कस करेंगे। अब ये रिसेप्टर क्या करता है, ये रिसेप्टर आपका ये सी ए एम पी से जाता है और ये receptor I P three inositol triphosphate या फिर डैग, ये दोनों एक सेकेंडरी, ये दोनों भी एक्चुअली सेकेंडरी मैसेंजर है लाइक सी ए एम पी, और ये दोनों का काम भी ऑलमोस्ट इक्वल है। ये दोनों भी क्या करता है, intracellular C A two plus को बढ़ा देता है, जिसके कारण क्या होता है, insulin रिलीज बढ़ता है, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट बात हुआ। और एक चीज आप बत, आपको बताना जरूरी है कि ये प्राइमरी साइट जो है, primary site of regulation of insulin is hypothalamus. ये एक चीज आप याद रखना, ये आपका क्वेश्चन आ सकता है। Hypothalamus is the primary site of regulation of this insulin. तो बस इतना सही था। अब नेक्स्ट जो पार्ट्स है मैं वो नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करूंगा नेक्स्ट वीडियो में।